Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं इस वीडियो में आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ सुबह से दोपहर तक का मेरा routine जो रहता है छुट्टी वाले दिन का। तो यहाँ मैं थोड़ा जल्दी उठ के है ना अपनी एक बार चाय तो मैं ले ही चुकी होती हूँ, उसके अलावा मैं ना दोबारा अपने जो है चाय रख देती हूँ, देन उसके बाद नाश्ते की तैयारियाँ करती हूँ। और इस वक्त किसी को उठाती भी नहीं हूँ, सिवाय मेरा बेटा उठता है साथ में। और नाश्ते का जो प्लानिंग रहती है वो एक दिन पहले हम लोग कर लेते हैं। मतलब मैं अरु से पूछ लेती हूँ कि उसे जो भी खाना करना रहता है, नहीं तो ज़्यादातर हम लोग पोहा या नमकीन सेवइयाँ वगैरह बना लेते हैं। तो यहाँ मैं अब आई हूँ अरु को उठाने के लिए और साथ ही साथ मैं जो है विशु भी यहाँ आ गया था थोड़ा सा, मतलब पीछे पीछे वो बिल्कुल अभी बिना पैंट पजामी के ही आ जाता है। तो बस अब मैं यहाँ पे करूँगी अपने जो भी है बिस्तर को फ़ोल्ड कर दूँगी, क्योंकि मैं बेडशीट अभी झाड़ने वाली नहीं हूँ। और ये सो रही होती है तभी मैं साथ साथ में है ना ब्लैंकेट वगैरह फ़ोल्ड कर देती हूँ। और छुट्टी के टाइम है तो बहुत ज़्यादा लेट उठ रही है, बिल्कुल भी मतलब घर में रह रह के ना और ज़्यादा आलस आ गया है। इन लोगों के साथ साथ मुझे भी ऐसा ही फील होने लगा था कुछ दिन से, तो फिर मैं तो फिर मैं भी ऐसे ही उठ रही थी। तो फिर सोचा थोड़ा सा जल्दी उठा जाए, बहुत पूरा दिन है ना फिर सारा काम में निकल जाता है। तो यहाँ मैं अरु को दे रही थी चौकोज़, और पहले वो खाती थी तो बीच में बंद कर दिया था। बच्चों को थोड़ा सा ना चीज़ों में गैप कर देना चाहिए थोड़े थोड़े टाइम बाद। तो बस फिर यहाँ पे मैंने अपने जो है चने वगैरह सब कुछ हो गए थे और नाश्ता जो है ना बस एक चने का ही होने वाला है। मैं ऑलरेडी है ना सुबह एक बार चाय से टोस्ट वगैरह ले लेती हूँ, वो मुझे आदत है हमेशा से। तो हस्बैंड नहीं लेते हैं, बस मैंने खाली चने उबाले हैं। और जैसे आ, क्या रहता है ना अभी सबका बाहर जाना निकलना बंद है, तो ऑफिस हस्बैंड नहीं जा रहे हैं, अरु का स्कूल नहीं है, तो उन लोगों को है ना उतना जितना टाइम था घर में खाने पीने का सब कुछ बनने के बाद अब उनकी इच्छा ही नहीं होती है कुछ खाने पीने का। कहते हैं कि फिर सारा टाइम है ना वही सब चल रहा है। तो यहाँ जो चीज़ें मुझे समझ आती हैं मैं वहाँ वो नाश्ते वगैरह बनाती जा रही हूँ, जो भी चीज़ें लगती हैं। तो यहाँ मैंने ना बादाम भिगोए हुए थे, तो मैंने अभी वो देना शुरू किया है। तो बस यहाँ पे अब हम चाय ले लेंगे। और एक बार मैं जब सुबह लेती हूँ उसके बाद एक और बार चाय ले लेती हूँ, थोड़ी सी ही लेती हूँ, जब बनती है हस्बैंड के लिए तो वो थोड़ी सी है ना ज़्यादा बना लेती हूँ।
तो देन यहाँ पे मैं अब उन लोगों को बादाम दे दूँगी और ये आ, मुझे एक्चुअली है ना रात में बिल्कुल याद नहीं रहता कई बारी कि उसको भिगो देना। और ये अभी जैसे जैसे गर्मियाँ आएँगी तो बहुत सही रहता है बच्चों को देने करने के लिए, आदत भी पड़ती है उनको थोड़ा सा। तो बस यहाँ पे थोड़े जो चने थे वो अभी अरु ने नहीं खाए थे, वो बहुत स्लो अपना जो है ब्रेकफास्ट या कोई भी चीज़ कंप्लीट करती है। तो यहाँ मैंने एक दिन पहले अपने जो है पिलो कवर्स वगैरह वॉश किए थे वो मैंने आप लोगों के साथ ब्लॉग शेयर किया हुआ है। तो यहाँ अब बारी थी मेरे सोफ़े के कवर्स वगैरह की, तो ये मैं बाहर बिछाने वाली थी एक्चुअली। और धूल मिट्टी इतनी ज़्यादा आती है ना तो बहुत तो टाइम ऐसा होता है कि मैं ना कुछ चीज़ें क्लीन नहीं कर पाती हूँ। तो बस फिर मैंने ये सोफ़ा कवर उतारा और देन मुझे लगा कि इसे वॉश कर देना चाहिए, कभी ऐसा ना हो जैसे जैसे टाइम पास में आ रहा है मेरी चीज़ें इनकम्प्लीट ना रह जाएँ और बहुत ज़्यादा गंदा ना रहे चीज़ों को मैं क्लीन कर दूँगी। और छुट्टी वाले दिन रहता है कि मैं कुछ ना कुछ जो है अच्छा सा डीपली क्लीन करूँ, कुछ एक नई चीज़ ले लूँ, तो वो मैं हमेशा सोचती हूँ। लेकिन अब तो टाइम ऐसा है कि हम लोग शिफ्ट करने वाले हैं तो फिर उतना ज़्यादा और चीज़ें क्लीन करने का है ना बिल्कुल मन नहीं है। सिर्फ दिमाग में यही चलता है कि मैं फ़टाफ़ट से अपने जो पैकिंग के काम है वो शुरू कर दूँ और वो अभी बहुत धीरे धीरे स्लो चल रहा है मेरा काम। एंड देन उसके बाद यहाँ पे मैंने जो मेरे दो कवर वॉश किए थे मैंने उनको लगा दिया था और मैं इनको भी चेंज करने वाली हूँ। एक कवर पूरा इसी सोफ़े पे मेरा मन था कि मैं बिछाऊँ, बाकी मैंने सारी चीज़ें रख दी है। सुबह एक बार मैं अच्छे से क्लीन कर देती हूँ, लेकिन बच्चे के साथ ना उतना आपका जो cleaning जो घर है क्लीन उतना अच्छे से रह नहीं पाता है। तो यहाँ मैं नहाकर आ गई थी और बनाने लगी थी लंच। यहाँ मेरे पास दाल थी रात की, तो मैं उसमें पहले तड़का लगा दूँगी और देन उसके बाद आलू भुर्जी बनाने वाली हूँ मैं। और यहाँ है ना थोड़ा सा मैंने गर्म पानी रखा है क्योंकि दाल का मेरा एक्चुअली प्लान था कि मैं आटे में गूँथ के इन लोगों के लिए पराठे या पूड़ियाँ सेकूँगी, बट इन लोगों ने मना कर दिया कि पराठे या पूड़ी अभी नहीं खाना है कुछ दिन, तो वो मैंने फिर हटा दिया। मैंने कहा फिर अभी ऐसे बनाने का कोई फ़ायदा नहीं है, तो मैं दाल में तड़का लगा देती हूँ, वो ही हम लोग साथ में ले लेंगे। और जो आलू की भुर्जी होती है ना वो बहुत अच्छी लगती है, फ्राई करके जैसे रहता है इसमें आ, मतलब पानी करके पानी नहीं डालते हैं, सिर्फ ऐसे ही भून लेते हैं। मैंने थोड़े से प्याज ऐड किया है, अदरवाइज़ प्याज इसमें ना डालें ना तो ज़्यादा और अच्छे से आलू भून जाते हैं।
तो यहाँ मेरे यहाँ कोई आ गया था तो इस बीच है ना मैं अपना कैमरा वगैरह सब कुछ साइड कर दिया था। वो एक्चुअली अच्छा नहीं लगता जब कोई आता है घर में और इस तरीके से लगा रहे तो मैंने साइड किया था। और सीरियसली घर उस टाइम पे इतना ज़्यादा विशु ने फैलाया हुआ था और मैं बना रही थी खाना। तो सब्ज़ी वगैरह कर रही थी तो मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। ऐसा लगता है ना कि अगर कोई आपके व्लॉग्स देखता हो और सडनली आ जाए तो ऐसा लगता है कि यार तुम्हारा घर तो इतना गंदा रहता है और आप शो करते हो कि अच्छा रहता है। तो बट वही है, देखिए बच्चे के साथ ना घर कई बारी तो बहुत साफ़ रहता है, लोग ये भी कह देते हैं कि है ना आपके बच्चे है ना बहुत सीधे हैं, चीज़ें है ना मतलब फैली हुई नहीं रहती। बट मैं जानती हूँ कि मैं सारा टाइम उन चीज़ों को है ना समेट समेट के रखती रहती हूँ, क्योंकि मुझे भी पर्सनली बिल्कुल भी बिखरा हुआ घर ना अच्छा नहीं लगता है। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से पड़ा हुआ था और मैं बिल्कुल भी अच्छा फ़ील नहीं कर रही थी। कई बार ऐसा लगता है यार घर कितना ज़्यादा बिखरा हुआ पड़ा है, अगर कोई आ जाए और ऊपर से मेरे सब कुछ मैंने कवर्स वगैरह है ना उतार के वॉश करने डाले हुए थे। बट चलिए कोई नहीं, ये तो <clears throat> घर के काम है, ऐसे ही चलते हैं। तो यहाँ हमारा एक्चुअली लंच हो चुका था, तो देन लंच के बाद मैं घर एक बार ज़रूर समेटती हूँ, झाड़ू वगैरह लगाती हूँ, क्योंकि कई बारी है ना बच्चे कुछ ना कुछ गिरा देते हैं नीचे खाने पीने का, तो या तो इस टाइम लगता है या शाम को लगता है, दोनों में से एक टाइम मैं लगा देती हूँ एक बार तो झाड़ू, जिससे कि थोड़ा सा घर क्लीन लगे, आ, मतलब खुद को लगे कि हाँ भाई सुबह के बाद से भी आपका घर साफ़ है। तो यहाँ मेरे जो कवर वॉश किए थे वो सूख गए हैं, धूप इतना ज़्यादा तेज़ आता है तो वो सब सूख जाते हैं। तो मैं इनको है ना अब यहाँ लगा दूँगी और मुझे यही वाले कवर अच्छे लगते हैं, तो थोड़ा सा घर अच्छा भी लगे, घर पे कोई आने वाले हैं यानी कि मेरे मम्मी पापा, तो फिर मैंने सोचा कि घर एटलीस्ट थोड़ा सा अच्छा लगे। एक टाइम पे पापा जब आए थे, जब विशु हुआ था, छोटा था, तो मैं का मैं कुछ भी नहीं कर पाई थी और घर बहुत ज़्यादा गंदा था। तो फ़ील होता है ना कि कोई मतलब इतने टाइम बाद आए और आपका घर लगे कि यार ये साफ़ रखती भी है क्या नहीं। तो देन बस मैंने ना यहाँ आप देखिए विशु मेरी पूरी पूरी हेल्प करवा रहा है। वो सुबह से जब भी मैं कुछ काम करती हूँ तो वो डेफिनेटली ऐसे हेल्प ज़रूर करवाता है, कोशिश करता है। ऑब्वियसली छोटा है लेकिन बहुत कोशिश करता है बकेट्स वगैरह उठा के लेकर के रखना करना।
तो यहाँ मैं आ गई थी अरु को बोलने कि वो बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रही है छुट्टियों को, मोबाइल वगैरह देख रही है। तो बस यहाँ पे मैं उसको बोल रही थी कि अब बस करो और थोड़ा आराम करो, दोपहर का टाइम है। दोपहर में मैं अपने थोड़े से जो कपड़े रहते हैं उनको ड्राई के लिए डाल देती हूँ और देन उसके बाद करूँगी मैं सारी बेडशीट को फ़ोल्ड करके रख दूँगी। तो जी बस यहाँ मैंने थोड़े अपने घर की हालत सुधारी कि वो थोड़ा अच्छा लगे। आपके पेरेंट्स आए या कोई भी आए, घर साफ़ और गंदा दोनों ही दिमाग में आ जाते हैं, सबके ही आता है। तो बस यहाँ मैंने थोड़ा कोशिश किया कि घर थोड़ा सा अच्छा दिखे और यहाँ मैं कर लूँगी अपने जो है बेडशीट वगैरह को फ़ोल्ड, क्योंकि ये काफ़ी बड़ी होती है ना तो जगह ज़्यादा घिरती है और गंदा लगता है। तो और कुछ कवर्स थे, पिलो कवर्स जो मैंने निकाले थे दीवान वगैरह से, तो उनको भी मैंने वॉश कर दिए थे। तो मैं इनको भी फ़ोल्ड करके रख दूँगी और कुछ जो कवर्स हैं उनको दोबारा इन पिलोज़ पे लगा दूँगी। और देन उसके बाद मैं ना अब दोपहर में एक बार आराम कर लेती हूँ। मेरा लेटना बड़ा ज़रूरी हो जाता है क्योंकि बच्चे तब तक नहीं सोते हैं तब तक मैं वहाँ पे जाके ना लेट जाऊँ। तो बच्चे ऐसे ही करते हैं, अगर मैं जागी हुई हूँ तो वो भी जागते रहेंगे और इनका सोना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो चलिए मैं यहाँ पे अपने वीडियो का एंड करती हूँ। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मैं ऐसे ही कुछ cleaning motivation video आप लोगों के साथ शेयर करती रहती हूँ, सो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। चलिए मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching.